उधारन चार नीचे दी गई तालिका के आकडो की मदद से छात्रों की ओसत उचाई ग्याद कीजिए उचाई सेंटीमीटर में छात्रों की संख्या हमें दी गई है हल हमें पता है कि माध्य अंग गडिती ओसत उचाई सेंटीमीटर में दीवी है 158, 169, 160, 161, 162 और अंत में 163 158 में छात्रों की संख्या जो FI है वो साथ है 158 में साथ है 169 में 10 है 160 में 13 है 161 में 8 है उसी तरह से 162 में 4 है और अंत में 163 में 5 है अब हम उचाई जो इसे हम XI में बोले हैं उचाई सेंटीमीटर में XI में है और छात्रों की संख्या FI में है अब हम FI को XI से गुणा करेंगे 158 को जब हम साथ से गुणा करेंगे तो 2006 उसी तरह से 169 को 10 से गुणा करेंगे तो 1590 160 को 13 से गुणा करेंगे तो 2018 161 को 8 से गुणा करेंगे तो 1288 162 को 4 से गुणा करेंगे तो 648 और अंत में 163 को जब हम 5 से गुणा करेंगे तो 815 अब हमें छात्रों की संख्या जो FI है उसका योग करेंगे तो उसका योग के लिए हम सीगमा FI लिखेंगे इसका योग जो है 47 है सिगमा उसी प्रकार FI XI का योग जो है सिगमा FI XI जो है इसका योग जो है 7527 हमें प्राप्त होता है अतहा आंक गडित आंक गडित आंक गडिती आंक गडिती आउसत बराबर सीगमा FI XI जो है वो हमारे है 7527 बटा सिगमा FI जो है भाग करेंगे बटा 47 और जब 7527 को से भाग करेंगे तो एक सो साथ दशमलो एक पांच सेंटीमीटर हमें प्राप्त होता है यानि च्छात्रो की आसत आसत आसतन उचाई एक सो साथ दशमलो एक पांच सेंटीमीटर है तो यहां इस उधारण का वल होंगा हमने च्छात्रो के आसतन उचाई एक सो साथ दशमलो एक पांच सेंटीमीटर ग्याद की यहां इस उधारण का हल होगा करके देखें पहला पहली पंद्रह प्राकृत संख्याओं का उसत ग्याद कीजिए दूसरा मार्च अप्रेल 2010 के दौरान भुवनेश्वर उडिसा में पेट्रोल के दाम रुपए में नीचे दिये गए हैं इनका उसत ग्याद कीजिए 31.28, 62.08, 69.35, 56.28, 69.28 तीसरा एक राज्य में आठ वर्षों में हुए चामल उत्पादन, लाख टन के आकड़े निम्न लिखी थें इन आकड़ों का उसत ग्याद कीजिए 84.98, 93.34, 71.82, 88.53, 83.13, 99.79, 93.36, 96.69